So welcome to Commerce Guruji my dear friend. अभी जो टॉपिक मैं पढ़ाने वाला हूँ, आपको बताने वाला हूँ, that is entrepreneurship. Class 12 का जो Cbsc सिलेबस में जो है कि एंटरप्रेन्योरशिप का एक सब्जेक्ट है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट लोग बहुत ही डिमांड किए थे कि सर इसके लिए वीडियो लाइए, वो इसलिए हम लोग को समझ में नहीं आ रहा है। और बहुत ही रिक्वेस्ट के बाद मैं सोचा चलो बच्चों के लिए कुछ हेल्प किया जाए और मैं ये टॉपिक लाया हूँ। ठीक है, तो Cbsc का जो ये कोर्स है, देखिए Cbsc का ही मटेरियल से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ और समझा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए और एग्जाम में आप इससे बढ़िया से पढ़ के जाए। और मेरे जितना वीडियो है आप देख लीजिएगा तो आपको एग्जाम में बहुत अच्छा मार्क आएगा, आप उसमें कर लीजिए। <clears throat> ठीक है, तो बेसिकली देखिए ये जो चैप्टर है यूनिट 1 क्या है, entrepreneurship opportunity, then entrepreneurship planning, marketing and enterprise growth and strategy, business arithmetic and resource mobilization. So ये जो है जनरली छह टॉपिक जो है बिजनेस एंटरप्रेन्योरशिप में जो कवर होता है, जो मैं एक एक टॉपिक एक एक चैप्टर में आपको लिए समझाऊँगा और मैं इसका वीडियो भी लेके आऊँगा ताकि आपका कोर्स कंप्लीट हो पाए और बढ़िया मार्क जो है आप, आप ले आ पाए। ठीक है, बहुत ही आसान तरीके से मैं समझाऊँगा और आपको मैं चैप्टर कोशिश करूँगा कि आप उसमें कुछ सीख पाएँ। सो, पहला क्या है ये देखिए यूनिट 1 का जो है लर्निंग। सो, देखिए कोई भी सब्जेक्ट पढ़िए उसका लर्निंग क्या रीजन है हम लोग चैप्टर को पढ़े वो आपको समझना जरूरी है, तब आपको जो है कॉन्सेप्ट के लिए आप क्लियर हो सकते हैं और बढ़िया मार्क ले सकते हैं। जैसे लर्निंग ऑब्जेक्टिव में क्या, understand the concept and element of business opportunity. भाई कॉन्सेप्ट क्या है बिजनेस अपॉर्चुनिटी का, एलिमेंट क्या क्या है वो देखना है। Understanding the factor involving in the scanning in the opportunities, क्या क्या आपका फैक्टर्स है, concept of business environment scanning, then business environment, then idea fit, फिर resources idea fits, technique formation of idea of opportunity, then trend support and creative and the innovative process. So ये टोटल टॉपिक है, हम लोग केस स्टडी भी पढ़ेंगे और आगे आपको एक एक चीज में समझाते जाऊँगा और हम लोग इसको कंप्लीट करते जाएँगे। Entrepreneur, entrepreneur, entrepreneurship and enterprise, ये तीन कॉन्सेप्ट है भाई। सबसे पहले हो गया एंटरप्रेन्योर। एंटरप्रेन्योर मतलब हो गया पर्सन।
है ना। देन एंटरप्राइज, एंटरप्राइज मतलब हो गया it is a process. Entrepreneurship, entrepreneurship मतलब हो गया इट इज अ प्रोसेस, और एंटरप्राइज मतलब हो गया द आउटकम, द आउटकम। जैसे आप फॉर एग्जांपल आप मान के चलिए टाटा कंपनी, टाटा कंपनी में जो है कि एंटरप्रेन्योर कौन है, बेसिकली आप बोले, बोले भाई रतन जी टाटा, है ना। एंटरप्रेन्योरशिप मतलब क्या, प्रोसेस, जो आप वो छोटे से बड़े, इनका कंपनी पूरा ग्लोबल लेवल में बहुत बड़ा नाम है, है ना। टाटा कंपनी को कौन नहीं जानता है, है ना। Entrepreneurship means it is a outcomes, ठीक है। तो ये बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है। Next, what is the business opportunity. भाई बिजनेस में क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज है, बहुत सारे अपॉर्चुनिटी बिजनेस में है। So there are lot of opportunity in the world in the business. भाई देखिए, आपका जो है बचने बेचने का तरीका होना चाहिए तो आप पैसा कमा सकते हैं, बिजनेस कर पाए। देखिए वाटर जो है टोटल वर्ल्ड में 75% है, बट देखिए पानी बोतल जो है, पानी को जो है बोतल में भर के बेचा जा रहा है, मतलब कि ये बिजनेस आपको आना चाहिए भाई। This is called entrepreneurship, means lot of opportunity in the world. जहाँ प्रॉब्लम है वहाँ सॉल्यूशन है, वहाँ पैसा है, वहाँ बिजनेस है। सिंपल वर्ड में मैं यही बोलूँगा। और आप समझ में आइए, जहाँ जहाँ आपका प्रॉब्लम है वहाँ वहाँ अपॉर्चुनिटी है and you can earn money, है ना। देखिए आप सोच सकते हैं कि लैपटॉप से कैसे ये हुआ, डिस्कवर हुआ। भाई प्रॉब्लम था लैपटॉप डिस्कवर हुआ, प्रॉब्लम था तो फिर फैन डिस्कवर हुआ, एसी डिस्कवर हुआ। Means necessity is the mother invention, आपने सुना होगा। सेम कॉन्सेप्ट यूज होता, होता है बिजनेस में। So what is the business opportunity? Business opportunity मतलब there are the some places, some idea और places where you can use the your business skill और आइडिया एंड इम्प्लीमेंट इट, ठीक है। सो अपॉर्चुनिटी ये हुआ। तो इसको अगर हम लोग बुकिश लैंग्वेज में पढ़े तो उसको समझा। सो बिजनेस अपॉर्चुनिटी मतलब क्या हुआ, सिंपल बात है। So business opportunity can be describe an economy idea that can be implemented to create a entrepreneur और अर्न प्रॉफिट। भाई एक आइडिया आपका दिमाग में आया और उससे आप क्या किए, प्रॉफिट जनरेट किए इम्प्लीमेंट करके। सो ये हो गया बिजनेस अपॉर्चुनिटी। और जो है कि good market and the product ongoing process. भाई आपको मार्केट डिसाइड करना पड़ेगा और क्या बनाएंगे, प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं प्रोडक्ट बनाइए, या सर्विस रेंडर करना चाहते हैं तो सर्विस रेंडर कीजिए, है ना।
Then return of the investment alternative to be accepted by the by him. भाई आप कोई चीज़ में पैसा लगाते हो तो आप रिटर्न के लिए एक्सपेक्ट करते हो। The owner, the owner invest the money in the business and they want some return, है ना, दस परसेंट, बीस परसेंट, पंद्रह परसेंट है। So that is what called in business opportunity. ठीक है, थोड़ा आगे पढ़ेंगे, समझेंगे। बहुत स्लो जा रहा हूँ आपको समझना है, समझाने के लिए, है ना, और आगे थोड़ा स्पीड करके भी जाऊंगा, ठीक है। Then element of business opportunity, क्या क्या बहुत सारे एलिमेंट है बिजनेस अपॉर्चुनिटी का, वो हम लोग पढ़ेंगे और जानेंगे। सो बिजनेस अपॉर्चुनिटी है फाइव एलिमेंट। भाई पांच तो एलिमेंट बिजनेस जो है कि अपॉर्चुनिटी का है। पहले क्या होता है, assume the market scope. कोई चीज बनाएंगे तो उसमें मार्केट होना चाहिए, means any product that should be marketable. मतलब आप क्या पत्थर है उसको बेच सकते हैं? भाई हाँ बेच सकते हैं, है ना। So that should be market scope होना चाहिए, भाई कोई खरीदने वाला होना चाहिए, कोई बेचने वाला होना चाहिए। सेकंड होना चाहिए and alternative acceptable and return on the investment. भाई आप पैसा लगाए तो कुछ इन्वेस्टमेंट किए तो आपको रिटर्न मिलना चाहिए। So that should be a return. Then हो गया आपका प्रैक्टिसेबल फॉर द आइडिया, और that should be particular idea होना चाहिए, आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट हो गया, नेक्स्ट एलिमेंट आपका क्या होना चाहिए, भाई जो आइडिया आप सोचा उसको इम्प्लीमेंट करना है, और एंटरप्रेन्योर को जो है कि idea that should be implemented, and third entrepreneur encash it, and last is future growth. भाई देखिए मैं एक डब्बा वाले का कॉन्सेप्ट आपको समझा रहा हूँ। डब्बा वाले का कॉन्सेप्ट क्या है, भाई सबको टिफिन खाने का जरूरत था लंच में, तो डब्बा वाले ने क्या किया, भाई टिफिन घर घर से लेके घर घर तक पहुंचाया, है ना। भाई एक आइडिया था उसको उसने इम्प्लीमेंट किया और उससे वो रेवेन्यू जनरेट किया, है ना। डब्बा वालों का बिजनेस पूरा है। देखिए ओला, है ना, ओला अभी आपका ओयो, है ना, ये सब एंटरप्रेन्योर हैं और they are the startup, now they are growing very fast. Byju आपको आप जानते ही होंगे। देखिए पढ़ाई का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था, लॉकडाउन शुरू हुआ, बैजू का पहले ऑलरेडी ऑनलाइन क्लासेस था, अब धीरे धीरे बहुत ज़्यादा बढ़ गया। Anacadamy है, वेदांतु है, commerce Guruji है, है ना। सो ये क्या है, बिजनेस जो है अपॉर्चुनिटी है। There is a problem and that problem has to be solve and there is a opportunity. Investor, the owner has to invest the money and there is some return, and that idea has to be get some return and the entrepreneur has to encash it and there should be a future growth. भाई बिजनेस एक टाइम के लिए नहीं करते हैं, business is for the long period. So वो कॉन्सेप्ट आपको याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट टॉपिक क्या है भाई?
Then opportunity in the business, exploring the opportunity of the business. भाई बिजनेस एनवायरनमेंट को आपको समझना पड़ेगा एंड क्या क्या अपॉर्चुनिटी है वो आपको देखना पड़ेगा, वो आपको करना पड़ेगा। Exploring the opportunity in the investment, भाई क्या अपॉर्चुनिटी है बिजनेस में, आप उसको एक्सप्लोर करना पड़ेगा। भाई opportunity stopping, creativity and idea, innovation of the product and project of the business. भाई प्रॉब्लम क्या है, what is the need of solution, है ना, what is the problem need, then creative idea, तो जो प्रॉब्लम है उसको कैसे हम सॉल्व करा जाए, innovation of the product, then business process. So आपको एनवायरनमेंट को जानना पड़ेगा, भाई सराउंडिंग को जानना पड़ेगा, क्या प्रॉब्लम है, उसका सॉल्यूशन क्या निकलेगा, वो आइडिया डेवलप करना है और उसको बिजनेस में उसको इम्प्लीमेंट करना है ताकि किसको बेनिफिट हो। बेनिफिट होगा तो भाई नेचुरली आप यू कैन गेट मनी। जैसे ये डायग्राम मैंने पहले आपको दिखाया था, उसमें क्या बोला गया, सबसे पहले क्या है भाई, अपॉर्चुनिटी है, अपॉर्चुनिटी होना चाहिए, है ना। Opportunity and analysis the need of problem existing in the business. So business environment में जो कि क्या क्या एनालिसिस करना है, क्या प्रॉब्लम है आइडेंटिफाई करना है, एग्जिस्ट करना है, evolution the idea, receive the different resources, creative the solution. भाई क्या प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन के लिए आप सोचते हो। Then, then identify the product और सर्विसेज और इनोवेशन, वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन के लिए क्या प्रोडक्ट या सर्विस होगा वो आइडेंटिफाई होता है। Then setting the project and do the process. भाई जो प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट करना है, एक प्रोजेक्ट बनाना है और उसको सॉर्ट आउट करना है। सो, जो है ये टोटल जो है एंटर, एंटरप्रेन्योर का प्रोसेस है, प्रोसेस ऑफ एंटरप्रेन्योर, है ना। सो आई होप कि आपको वीडियो समझ में आ रहा होगा और टॉपिक भी आपको इंटरेस्ट लग रहा होगा। सो, आगे बढ़ेंगे। नीड, सो पहले क्या होता है, need of the need and problem. Particular कोई चीज़ का नीड होता है, ज़रूरत होता है। Then creative a solution, then entrepreneurship opportunity. भाई जहाँ प्रॉब्लम है मैं आपको पहले ही बताता, जहाँ प्रॉब्लम है वहाँ अपॉर्चुनिटी है, वहाँ एंटरप्रेन्योरशिप हो सकता है, आप पैसा कमा सकते हो। और दूसरा बात है आप अपना बिजनेस शुरू कर सकते हो और कुछ बेनिफिट सोसाइटी को दे सकते हो। नेक्स्ट है factor involvement the sense of opportunity. क्या क्या फैक्टर्स है।
क्या क्या फैक्टर्स है। पहले क्या है, most of the important factors involve in the process. Ability to pre-received and basis idea could be use in the commonly. जो आइडिया है उसको यूज करना है। Then ability to harmonise different resources of the information. भाई रिसोर्सेज को गैदर करना है, भाई man, material, labour, these are the major resources और कैपिटल आल्सो, उसको गैदर करना है। Last is vision and the creative. आपका एम्बिशन होना चाहिए, लॉन्ग टर्म विजन होना चाहिए, then only you can succeed. Next हम लोग ये देखने वाले हैं कि देखिए कोई भी प्रॉब्लम है तो इमर्जिंग आइडिया जो कैसे आता है। Following are the various sources of the leading and engage a basic idea. भाई सोर्स क्या है कोई आइडिया जनरेट होने का? पहला हो गया problem. When problem exist, idea are to solution to resolve the problem. सबसे पहले क्या होना चाहिए भाई? प्रॉब्लम होना चाहिए, है ना। भाई गर्मी लगा, एक प्रॉब्लम है तब ना एसी बना। सो पहले हो गया problem, then change. Change is the social, legal और टेक्निकल टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट होना चाहिए। भाई जो गर्म लगा ये भाई क्या है, सोशल प्रॉब्लम है, ये लीगल प्रॉब्लम है, ये टेक्नोलॉजिकल प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है। Then new opportunity of the startup business, जहाँ प्रॉब्लम है वहाँ सॉल्यूशन मैंने आपको बताया था। देन हो गया इन्वेंशन। भाई न्यू प्रोडक्ट या सर्विस इन्वेस्ट करने वाले हो, so there should be innovation होना चाहिए, है ना। जहाँ प्रॉब्लम है पहले देखना है, फिर क्या क्या हो सकता है चेंजेस, देन इनोवेशन, देन आपका कंपटीशन। भाई ऑलरेडी उसे प्रोडक्ट है क्या मार्केट में, तो हो सकता है कि उससे अच्छा प्रोडक्ट आप बना सकते हो या अच्छा सर्विस दे सकते हो। सो कंपटीशन को देखना पड़ेगा, या नया है तो क्या-क्या अलग जो है कॉम्पिटिशन होना चाहिए, आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो न्यू बिजनेस का। Then innovative, create a new thing with value as well as creative the process. तो सो मैंने आपको पहले बताया, सबसे पहले गर्मी जब लगा था तो भाई ये तो प्रॉब्लम था, उसके बाद चेंज होने के लिए क्या ये सोशल प्रॉब्लम हुआ, तो एसी का जो है इनोवेशन हुआ, उसके बाद कंपटीशन था, तो धीरे धीरे मार्केट में बहुत सारे एसी आ गए, है ना। अभी आप बहुत सारी कंपनी का एसी आप देख सकते हो। सो इनोवेशन हुआ, नया चीज बना। So this is the problem और इनोवेशन, ठीक है, आइडिया।
Then ability to harmonize the different resources of information. भाई क्या क्या आप रिसोर्सेस हो सकता है, मैं various resources like magazine, journal, book, seminar, है ना, family members, customers, help the getting information for the evolution of the idea. भाई कोई इवोल्यूशन को जो आइडिया को इवोल्यूशन करना है, उसको भाई जाना है कि ये प्रॉब्लम है कि नहीं, तो आप बहुत सारे सोर्स है, जैसे हो गया पब्लिश सोर्स, unpublish source. Then vision है क्रिएटिव, भाई पर्टिकुलर एक विजन होना चाहिए, लॉन्ग टर्म विजन होना चाहिए, इन मतलब इनोवेटिव जो होना चाहिए, that solution and the vision. Means entrepreneur should have ability to create a added idea that value of solution of the problem. भाई there should be a particular value होना चाहिए और विजन होना चाहिए। Then outcome adverse, then environmental scanning. Next process क्या है भाई, एनवायरमेंटल स्कैनिंग। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये समझ लीजिए। Environmental scanning. So environmental scanning क्या होता है वो हम लोग अभी समझेंगे और उसके बाद में आके बढ़ते हैं। So business have a define the condition, so external, भाई बहुत सारे फैक्टर है जो कि बिजनेस को इन्फ्लुएंस करता है, उसको बोलते हैं environmental scanning. So environmental scanning मतलब क्या हो गया, टोटल जो है बहुत सारे ऐसे प्रोसेस है, इंटरनल होता है, एक्सटर्नल हो सकता है एनवायरनमेंट, है ना। तो उसको स्कैनिंग करना मीन्स इसको इन डेप्थ एनालिसिस करना, एक एक फैक्टर को आइडेंटिफाई करना और उसका जो है सॉल्यूशन निकालना, है ना। So business environment has different factors that is influence directly indirectly to the business. There are some factors which are influence the business directly or indirectly in the business, that is called factors. So उसको स्कैनिंग करना। Entrepreneurship does not emerging the growth भाई spontaneously, मतलब कंटिन्यूअस जो है कि बिजनेस ग्रो नहीं करता, एंटरप्रेन्योर ग्रो नहीं करता। ये depend on the various factors, बहुत जैसे सोशल, इकोनॉमिकल और लीगल अदर फैक्टर जो है इसको environment. So what is environmental scanning? But carefully monitor the organizational internal external factors. जो है इंटरनल एक्सटर्नल फैक्टर को आइडेंटिफाई करना, that is called environmental scanning. भाई एनवायरमेंटल स्कैनिंग क्यों चाहिए भाई, व्हाट इज द नीड? भाई देखिए, आप एनवायरमेंटल स्कैनिंग नहीं करोगे, प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई नहीं करोगे, तो आपका बिजनेस में फ्यूचर में लॉस हो सकता है, आप रिस्क में पड़ सकते हो, है ना। So it is required that scanning of the environment is required for survival, for growth, for changing the environment that you have to survive, है ना। So an entrepreneur need to have scan the all the environmental factor. We need to understand the environmental factor to survive in the society.
So most important environmental factors क्या क्या है भाई, बेनिफिट क्या क्या है अगर एनवायरमेंटल स्कैनिंग करते हो तो। पहले identify the opportunity, get the first mover advantages. भाई सबसे पहला है, कोई नहीं किया आप पहले कर रहे हो तो फास्ट मूवर, फास्ट करना है, फास्ट करना है भाई, कोई नहीं किया है ना, तो आप अगर पहले वो करते हो तो आप जो पहले पहुंचेगा उसको पहले लड्डू मिलेगा। अब रन हो रहा है, रन हो रहा है तो जो पहले, अ, फर्स्ट होगा तो उसको फर्स्ट प्राइज मिलेगा। सिमिलरली बिजनेस में भी जो है अपॉर्चुनिटी है, फास्ट मूवर होना है, मतलब you have to grow fast, है ना। आप जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से सॉल्व करके लोगों के पास पहुंचाए तो आपको बेनिफिट मिलेगा, है ना। नेक्स्ट हो गया आपका formation of the strategy and policy. भाई आपका जो है बिजनेस में जो help identify the threat and opportunity. अभी बिजनेस में क्या-क्या थ्रेट है, अपॉर्चुनिटी है इन द मार्केट, क्या प्रॉब्लम हो सकता है बिजनेस में, है ना, और क्या अपॉर्चुनिटी मार्केट में है, उसको आइडेंटिफाई करना, that is formulation of the strategy and, and policy. भाई बिजनेस में जो पॉलिसी है प्लानिंग करना पड़ेगा, how, what is the problem, how you going to solve that problem. So हो गया पॉलिसी मेकिंग। नेक्स्ट हो गया आपका टैपिंग द यूजफुल रिसोर्सेज। भाई जो आप प्रॉब्लम आइडेंटिफाई किए उसमें क्या-क्या रिसोर्सेज यूज होगा उसको आपको आइडेंटिफाई करना है। तो रिसोर्सेज में भी मैन, मटेरियल, लेबर और आपका machine. So what are the different resources to be use. भाई knowledge of the external environment होना चाहिए आपको, है ना, that has to be no technological knowledge होना चाहिए। नेक्स्ट हो गया better performance. So proper understanding of the particular environment that help you or the business or the you can say the business opportunity can be grow fast. So proper understanding the various element, extract the environment necessary to take action in the avail the opportunity in the purpose of improving the performance. भाई अच्छा से आप परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन हो सकता है। भाई क्या प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन निकाल दोगे तो बढ़िया आपका ग्रोथ हो सकता है, परफॉर्मेंस अच्छा हो सकता है। नेक्स्ट आपका क्या है, satisfaction of the enterprise of the couple of the rapid change. भाई देखिए बिजनेस एनवायरनमेंट हमेशा चेंज होते रहता है, पर चेंजिंग एवरी टाइम। तो अगर चेंज होगा तो आप उसको अडेप्ट कर सकते हो। गवर्नमेंट पॉलिसी चेंज हो गया, कंपटीशन चेंज हो गया, टेक्नोलॉजी चेंज हो गया, जैसे जीएसटी आ गया भाई, है ना, जीएसटी आ गया, आप अगर वो चेंजिंग को आप अडॉप्ट नहीं करोगे तो सर्वाइव नहीं कर सकते हो, है ना। सो हो गया <clears throat> या गवर्नमेंट का पॉलिसी चेंज हो गया तो आपको आपका जो बिजनेस स्ट्रैटेजी उसको चेंज करना पड़ेगा। देन इमेज बिल्डिंग, भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इमेज बिल्डिंग मतलब क्या होता है भाई, कॉर्पोरेट है, कंपनी एक कॉर्पोरेट है, है तो भाई अपना इमेज को बिल्ड करना है, मीन्स अच्छा एंटरप्रेन्योर बनना है, अच्छा बिजनेस जो है करना है, है ना। सो ब्रांड जो बोलते हैं, भाई कोई भी सोचता है कि चाइना, चाइना माल जो है कि उसको वैल्यू नहीं है, बट आप बोले एप्पल फ़ोन तो बहुत अच्छा ब्रांड है, है ना। तो इमेज बिल्डिंग करना है, ठीक है। नेक्स्ट स्वोट एनालिसिस जो है फ्रेमवर्क क्या होता है? SWOT, strength, weakness, opportunity and threat, उसको बोलते हैं शॉर्ट, शॉर्ट में एनालिसिस। सो बिजनेस एनवायरमेंटल स्कैनिंग करना है, है ना। शॉर्ट मिक्स जैसे हो गया, क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है, क्या अपॉर्चुनिटी एंड क्या थ्रेट है। सो इंटरनल जो है स्ट्रेंथ एंड वीकनेस जो है इंटरनल है, और अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट है जो है वो एक्सटर्नल है, ठीक है। सो इंटरनल में होता है आपका स्ट्रेंथ एंड वीकनेस, और एक्सटर्नल में होता है अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट। तो इसको बोलते हैं एनवायरमेंटल एनालिसिस। नेक्स्ट हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे what are the different analysis, analysis of the environment, और जो हम लोग इन डेप्थ पढ़ेंगे what is the different factor, internal factor and external factor which influence the business. So thank you dear friend. अगर वीडियो अच्छा लगे तो like और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और अगर कोई दूसरा टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखिएगा। Thank you very much.